Hi everyone, welcome to study spring. Ancient history के one liner session में आपका स्वागत है। आज हम लोग वैदिक सभ्यता में ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल के 110 one liner को डिस्कस करेंगे और ये सभी one liner आपके UPSC, BPSC, बिहार दरोगा, एफकेट, CDS, CAPF और जितने भी इंडिया लेवल पर और स्टेट लेवल पे एग्जाम होते हैं सभी के लिए इंपॉर्टेंट है और वहां से आने वाले जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको one liner में शिफ्ट करके आपको दिया गया है। उससे पहले अगर आपको ऐसा लगता है कि चैनल डेडिकेटली वर्क करती है आपके लिए तो आप एक बार चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर लिया कीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पे जो है वो 90% लोग जो होते हैं वो 90% लोग बिना चैनल को सब्सक्राइब किए हुए देखते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर लीजिएगा। चलते हैं अपने one liner की तरफ। पहला one liner आपके स्क्रीन पे है कि वैदिक सभ्यता के प्रवर्तक कौन थे। इसका राइट आंसर आपका आर्य हो जाएगा। दूसरे की तरफ चलेंगे, वैदिक सभ्यता को और किस नाम से जाना जाता है? तो वैदिक सभ्यता को आर्य सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। वैदिक सभ्यता का कालानुक्रम क्या है? तो वैदिक सभ्यता का कालानुक्रम जो है वो 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको वीवीआई कर लीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग, वैदिक देवता जो है वो नासत्य की पहचान किस रूप में की जाती है? वैदिक काल में एक देवता होते थे जिनको नासत्य के नाम से जाना जाता है, ठीक है, वो कौन देवता थे? तो, तो जो है अश्विनी जो देवता थे उनको नासत्य के नाम से जाना जाता था वैदिक काल में। ईरानी आर्यों की एक शाखा भारत आई थी और यह साक्ष्य किस अभिलेख में मिलता है? एक चीज तो क्लियर है कि ईरानी जो थे वो आर्य थे और वो लोग भारत में आए हुए थे, तो इसका साक्ष्य आपसे पूछा जा रहा है कि किस अभिलेख में मिलता है, तो ये करसी अभिलेख में मिलता है। The Arctic home of Aryans के लेखक कौन है? The Arctic homes of Aryan के लेखक बाल गंगाधर तिलक है। वीवीआई क्वेश्चन है ये, आपके एंशिएंट हिस्ट्री में साइमल्टेनियस पूछे जाने वाले क्वेश्चन, इसलिए याद करके रखिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, इंडियन हिस्टोरिकल ट्रेडिशन के लेखक कौन थे? दयानंद सरस्वती ने इंडियन हिस्टोरिकल ट्रेडिशन को लिखा था। दूसरा है, आर्यों के मूल स्थान का प्रमाणिक मत क्या है? देखिए ये अल्पस पर्वत के पूर्वी भाग जो यूरेशिया वाला भाग था वहां से ये लोग आए हुए थे। नेक्स्ट है, आर्यों के सबसे महत्वपूर्ण कबीले को क्या नाम दिया गया था? तो इसके जो सबसे महत्वपूर्ण कबीले थे उसका नाम भारत दिया गया हुआ था। दूसरा है, आर्य भारत में सबसे पहले कहां बसे थे? तो आर्य भारत में सबसे पहले सप्त सैंधव प्रदेश में बसे हुए थे, जो कि अभी के समय में जो है वो आपके पंजाब में स्थित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलेंगे हम लोग, सप्त सैंधव प्रदेश में कितनी नदियां बहती थी? सप्त सैंधव प्रदेश में सात नदियां बहा करती थी और किस नदी को आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण होने के कारण हिरण्ययी कहा गया है? तो सिंधु नदी को जो है वो वैदिक काल में आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण होने के कारण इसको हिरण्ययी नाम दिया गया है। वैदिक आर्यों का पश्चिमी सीमा क्या था? ऋग्वैदिक आर्यों का, तो ऋग्वैदिक आर्यों का पश्चिमी सीमा जो है वो अफगानिस्तान का पूर्वी भाग था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलेंगे हम लोग। नेक्स्ट है आपका, कुंभा नदी का आधुनिक नाम क्या है? कुंभा नदी का आधुनिक नाम काबुल है। आर्यों ने भारत का नामकरण किस रूप में किया था? तो आर्यों ने भारत का जो नामकरण है वो आर्यावर्त के रूप में किया था। और आर्यों का एक महत्वपूर्ण कबीला जो भरत था उसी पर जो है वो भारत नाम भी पड़ा हुआ है इसका। नेक्स्ट चलेंगे, आर्यों ने किस भाग को जीतकर उसका नाम ब्रह्मवर्त रखा था? तो इसने कुरुक्षेत्र के आसपास के भागों को जीत करके उसका नाम जो है वो ब्रह्मवर्त रखा था। नेक्स्ट है, आर्यों ने किस भाग को जीतकर उसका नाम जो है वो ब्रह्मर्षि रखा था? तो इसने गंगा यमुना के दोआब क्षेत्र को जीत करके उसका नाम जो है वो ब्रह्मर्षि रखा था। आर्यों ने किस भाग को जीत कर उसका नाम मध्य प्रदेश रखा? इस क्वेश्चन को आप वीवीआई कर लीजिएगा, सीधे एग्जाम में पूछता है ये। ये आपका हिमालय और विंध्याचल का जो भाग था उसको जीत करके आर्यों ने उसका नाम मध्य प्रदेश रखा था। आर्यों ने किस भाग को जीत करके उसका नाम आर्यावर्त रखा था? तो ये बिहार और बंगाल के भाग को जीत करके उसका नाम इन्होंने आर्यावर्त रखा था। ऋग्वेद में कुल कितने नदियों का उल्लेख है? ऋग्वेद में कुल 25 नदियों का उल्लेख है। और ऋग्वेद में सबसे अधिक जो है बार किस नदी की चर्चा की गई हुई है? तो ऋग्वेद में सबसे अधिक बार सिंधु नदी की चर्चा की गई है। वितास्ता नदी का आधुनिक नाम क्या है? वितास्ता नदी का आधुनिक नाम झेलम है। और अस्किनी नदी का आधुनिक नाम क्या है? इसका आधुनिक नाम चेनाब है। पुरुस्पी नदी का आधुनिक नाम क्या है? पुरुस्पी नदी का आधुनिक नाम रावी है। सदरू नदी का, तो इसका राइट आंसर आपका सतलज हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट चलेंगे, बिपाशा नदी का आधुनिक नाम क्या है? बिपाशा नदी का आधुनिक नाम ब्यास है। ये सीधे एग्जाम में एसएससी और RAILWAY में पूछ लिया जाता है, इसलिए आप याद कर लीजिएगा। ये शूद्र नहीं है, इसको सदरू पढ़िएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट चलेंगे हम लोग। नेक्स्ट है आपका ऋग्वेद की सबसे पवित्र नदी कौन थी? तो ऋग्वेद की सबसे पवित्र नदी सरस्वती थी और सबसे अधिक बार सिंधु नदी का नाम लिया गया है। ऋग्वेद में मरुस्थल के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? ठीक है, ऋग्वेद में मरुस्थल के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? ऋग्वेद में मरुस्थल के लिए घन्व शब्द का प्रयोग किया गया है। और आर्यों के शत्रु कौन थे? तो आर्यों के जो शत्रु थे वो दास और दस्यु हुआ करते थे। किस नदी के किनारे दस राजाओं का युद्ध हुआ था? दसराज्ञ युद्ध इसको बोला जाता है। यह पुरुषपुर नदी के किनारे हुआ था। और आपका अगला है टॉपिक, आर्यों के किस कुल के नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा था? तो इसका एक कुल था जिसको हम लोग भरत के नाम से जानते थे और वही भरत के नाम पर भारत का नाम, इस देश का नाम भारत पड़ा हुआ था। सभा कैसे लोगों की संस्था थी? तो सभा वृद्ध और श्रेष्ठ लोगों की संस्था थी। और आर्यों की सबसे प्राचीन संस्था कौन थी? तो आर्यों की जो सबसे प्राचीन संस्था थी उसको हम लोग विदथ के रूप में जानते थे। ऋग्वैदिक काल में प्रशासन की सबसे छोटी इकाई क्या थी? ऋग्वैदिक काल में प्रशासन की सबसे छोटी इकाई कुल हुआ करती थी। और ऋग्वैदिक समाज कैसी थी? तो ऋग्वैदिक समाज पितृसत्तात्मक थी, मतलब यहाँ पर जो है वो मर्दों का वैल्यू ज्यादा हुआ करता था। किस ब्राह्मण में पत्नी को अर्धांगिनी कहा गया हुआ है? शतपथ ब्राह्मण में पत्नी को अर्धांगिनी कहा गया है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग, ऋग्वैदिक काल में समय की माप के लिए प्रयोग होने वाला शब्द क्या था? इसमें समय के, के माप के लिए गोधूली जो है वर्ड यूज हुआ करता था। और गोधूली किसको बोला जाता है? तो ये जो है वो दोपहर के बाद और शाम के पहले का जो समय होता है इसको हम लोग गोधूली के रूप में जानते हैं। ऋग्वैदिक काल में दूरी की माप के लिए प्रयोग की जाने वाली जो शब्द थी वो गव्यतु थी। और ऋग्वैदिक काल में वृक्ष शब्द का प्रयोग जो है वो बैल के लिए किया गया है। ऋग्वैदिक काल में बादल के लिए प्रयोग होने वाला जो शब्द था वो पर्जन्य था। और ऋग्वेद के किस मंडल में खेती प्रक्रिया का उल्लेख मिला हुआ है? तो ये चौथे मंडल में खेती प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। ऋग्वेद में सिल्य किसकी इकाई थी? और ऋग्वैदिक काल में कहीं कहीं पे सिल्य लिखा होगा, कहीं कहीं पे खिल्य लिखा होगा, तो अगर ये दोनों है तो देख लीजिएगा एक बार इंटरकनेक्ट करके, इसका राइट आंसर आपका भूमि माप होगा। और ऋग्वैदिक काल में सूर्य की कल्पना किस रूप में की गई है? तो ऋग्वैदिक काल में सूर्य की कल्पना अश्व के रूप में की गई है। इसीलिए आप बिहार से अगर बिलोंग करते हैं तो आप जो है वो छठ पर्व देखते होइएगा, तो यहाँ पर सूर्य को जो है वो घोड़े से आता हुआ दिखाई दिया दिखाया गया है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग, ऋग्वेद के प्रधान देवता कौन थे?
ऋग्वेद के जो प्रधान देवता थे वो इंद्र थे और ऋग्वेद का दूसरा सबसे प्रधान देवता कौन हुआ करता था? तो अश्विनी ऋग्वेद के दूसरे सबसे प्रधान देवता थे। ऋग्वेद के तीसरे सबसे प्रधान देवता वरुण थे और वेदों के संकलनकर्ता किसे कहा गया है? तो ये कृष्ण द्वैपायन को कहा गया है, जिनका दूसरा नाम जो है वो वेद व्यास भी है। ऋग्वेद में कितने मंडल है? तो ऋग्वेद में दस मंडल है और ऋग्वेद में सूक्तों की संख्या कितनी है? दस सौ अट्ठाईस सूक्तों की संख्या है। इसके बाद चलेंगे हम लोग ऋग्वेद के किस मंडल को बाद में जोड़ा गया हुआ था? तो ऋग्वेद के जो है पहले और दसवें मंडल को बाद में जोड़ा गया हुआ है। इसके बाद ऋग्वेद के किस मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख है? तो तीसरे मंडल में गायत्री का गायत्री मंत्र का उल्लेख है और विश्वामित्र ने इसकी रचना की थी। ऋग्वेद के किस मंडल में चारों वर्णों का उल्लेख मिलता है? ऋग्वेद के दसवें मंडल में चारों वर्णों का उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद के मंत्रों के उच्चारण जो है वो किसके द्वारा हुआ करते थे? तो ये होत्री ऋषि के द्वारा हुआ करता था। और किस मंडल में शूद्रों का उल्लेख है? तो दसवें मंडल में, क्योंकि देखिए यहाँ पर ऋग्वेद के किस मंडल में चारों वर्ण का उल्लेख मिलता है तो शूद्र भी जो है वो एक वर्ण ही हुआ करता था, इस कारण से इसका जो उल्लेख है वो दसवें मंडल में मिलेगा आपको। सोम का उल्लेख किस मंडल में है? सोम का उल्लेख नौवें मंडल में है ऋग्वेद के। और ऋग्वेद के दो ब्राह्मण कौन कौन से है? तो ऋग्वेद के दो ब्राह्मण ऐतरेय और कौस्तिकी है। सामवेद का अर्थ क्या होता है? सामवेद का अर्थ गान होता है। और सामवेद का उपवेद कौन सा है? तो सामवेद का उपवेद गंधर्व वेद है। सामवेद में ऋचाओं की संख्या कितनी है? सामवेद में ऋचाओं की संख्या 1875 है। और सामवेद के ऋचाओं का गायन कौन करते थे? तो इसको उद्गाता किया करते थे। सामवेद की कितनी शाखाएं हैं? सामवेद की तीन शाखाएं हैं, जिसको हम लोग कौयुमीय, जैमिनी और रामायणी के नाम से जानते हैं। और किसे भारतीय संगीत का मूल कहा जाता है? सामवेद को भारतीय जो है वो संगीत का मूल कहा जाता है। सामवेद के प्रमुख देवता जो थे वो सूर्य थे। इसके बाद चलेंगे हम लोग किस वेद में आर्यों के धार्मिक और सामाजिक जीवन की झांकी मिलती है? तो यजुर्वेद में हमें आर्यों के सामाजिक और धार्मिक जीवन की झांकी मिलती है। ऋग्वेद के मंत्रों का उच्चारण कौन करता था? ऋग्वेद के मंत्रों का उच्चारण अधूर्वे किया करते थे, जो कि ऋषि थे। और यजुर्वेद का उपवेद क्या है? तो धनुर्वेद यजुर्वेद का उपवेद है। निष्काम कर्म का वर्णन किस वेद में मिलता है? तो ये यजुर्वेद में मिलता है। और सबसे बाद में कौन सा वेद आया था? तो अथर्ववेद सबसे बाद में आया था। अथर्ववेद की रचना किसने की थी? तो इसकी रचना अथर्वण ने की थी। और वास्तुशास्त्र का ज्ञान किस वेद में मिलता है? तो ये भी हमें अथर्ववेद में ही मिलता है। जंत्र, तंत्र और जादू टोना का ज्ञान हमें किस वेद से प्राप्त होता है? ये भी हमें अथर्ववेद से मिलता है। और अथर्ववेद का सबसे उल्लेखनीय विषय क्या था? तो अथर्ववेद का सबसे उल्लेखनीय विषय जो है वो यजुर्विज्ञान था। अथर्ववेद का उपवेद क्या है? तो अथर्ववेद का उपवेद शिल्प वेद है। और यजुर्वेद के जन्मदाता कौन थे? तो आयुर्वेद के जन्मदाता प्रजापति थे। धनुर्वेद के जन्मदाता कौन थे? तो धनुर्वेद के जन्मदाता विश्वामित्र थे। और गंधर्व वेद के जन्मदाता नारद थे। शिल्प वेद के जन्मदाता विश्वकर्मा है, इसलिए विश्वकर्मा पूजा मनाया जाता है, आप सभी को पता होगा। इसके बाद चलेंगे हम लोग किस वेद में मगध और वैशाली का उल्लेख मिलता है? अथर्ववेद में मगध और वैशाली का उल्लेख हमें मिलता है। और राजा परीक्षित के बाद और बिंबिसार के पहले की घटना हमें जो है वो कहाँ से मिलती है? तो ये हमें ब्राह्मण ग्रंथ से मिलता है। किस ब्राह्मण में राज्याभिषेक के नियम दिए गए हैं? तो ऐतरेय ब्राह्मण में जो है वो राज्याभिषेक के सारे नियम दिए गए हैं। ऐतरेय ब्राह्मण की रचना किसने की थी? इसकी रचना जो है वो महिबास ऐतरेय ने किया था, वो एक ऋषि थे। और शतपथ ब्राह्मण के रचयिता कौन थे? तो यज्ञ वालक्य जो थे वो शतपथ ब्राह्मण के रचयिता थे। सरस्वती की लुप्त होने और प्रकट होने के साक्ष्य किस ब्राह्मण में मिलता है? तो यह हमें तांडेय ब्राह्मण में मिलता है। और अथर्ववेद के ब्राह्मण का नाम क्या था? तो अथर्ववेद के ब्राह्मण का नाम गोभत था। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? यह मुंडको उपनिषद से लिया गया है। और मुंडको उपनिषद किस वेद से संबंधित है? तो यह अथर्ववेद से संबंधित है। उत्तर वैदिक काल की सबसे बड़ी विशेषता क्या थी? तो इसकी सबसे बड़ी विशेषता चित्रित धूसर मृद भांड हुआ करता था। उत्तर वैदिक काल सभ्यता का मुख्य केंद्र कहाँ था? उत्तर वैदिक काल सभ्यता का मुख्य केंद्र मध्य प्रदेश था। और आपको बताया गया था कि आर्यों ने मध्य प्रदेश भाग जो है किस प्रदेश को जीत करके बनाया था। इसके बाद देखेंगे मगध में निवास करने वाले लोगों को अथर्ववेद में क्या कहा गया है? तो मगध में निवास करने वाले लोगों को अथर्ववेद में जो है वो ब्रात्य कहा गया है। राजा परीक्षित का नाम किस वेद में मिलता है? ये हमें अथर्ववेद में मिलता है। और कुरुवंश का अंतिम शासक जो था वो निचच्छु था। हिमाचल और विंध्याचल के बीच का क्षेत्र जो है वो मध्य प्रदेश कहलाता है, आपको पहले ही बताया गया था। और पूर्व और भरत कबीले ने मिलकर के किस नए कबीले का निर्माण किया था? तो वो कुरु कबीले का निर्माण किया था। आ, उत्तर वैदिक काल में सबसे विकसित राज्य कौन था? पांचाल उत्तर वैदिक काल में सबसे विकसित राज्य हुआ करता था, जो कि महाभारत से संबंधित है। और किसे मृत्यु लोक का देवता कहा जाता है? परीक्षित को मृत्यु लोक का देवता कहा जाता है। प्रदेश को राष्ट्र किस काल में पुकारा गया था? तो एक प्रदेश को राष्ट्र उत्तर वैदिक काल में ही पुकारा गया था सबसे पहले। और अथर्ववेद में राजा को जो है वो विषमता कहा जाता है, सभी विषयों को हरने वाला। और राजसूय यज्ञ का उल्लेख किस ब्राह्मण में मिलता है? तो ये हमें शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। सर्वप्रथम करों को नियमित व्यवस्था का उल्लेख, करों के जो नियमित नियमित व्यवस्था है उसका उल्लेख हमें उत्तर वैदिक काल में मिलता है। और उत्तर वैदिक काल में कितने भाग कर के रूप में दिया जाता था? तो सोलहवां भाग कर के रूप में दिया जाता था। और उत्तर वैदिक काल में अक्षवास किसे कहा गया है? तो यह आय व्यय लेखा करने वाले लोगों को कहा गया है। कुल का उल्लेख सर्वप्रथम हमें उत्तर वैदिक काल में मिलता है और कुल के अर्थ में गोत्र का उल्लेख सर्वप्रथम हमें अथर्ववेद में मिलता है। उत्तर वैदिक काल में लोहा को जो है वो श्याम अयस या कृष्ण अयस कहा गया है और उत्तर वैदिक काल में लोहार को जो है कर्मकार कहा गया है। उत्तर वैदिक काल में बढ़ई को तक्षा कहा गया है और उत्तर वैदिक काल में मछुआरे को कावर्त कहा गया है। उत्तर वैदिक काल में ब्राह्मण को यही कहा गया है और उत्तर वैदिक काल में वैश्य को अद्राव कहा गया है। उत्तर वैदिक काल में क्षत्रिय को आगच्छ कहा गया है और उत्तर वैदिक काल में शूद्र को अधाव कहा गया है। ये सारे इंपॉर्टेंट one liner थे 110 जो आपके एग्जाम में एज इट इज पूछ लिए जाते हैं। तो अगर आपको ऐसा लगा कि ये सारे one liner इंपॉर्टेंट थे आपके लिए तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसको शेयर भी कर दीजिएगा, जिससे मैक्सिमम लोग इस फैमिली में जुड़ पाए और अपने आप को एनालाइज कर सके कि आपका तैयारी किस लेवल का है। साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद, जिससे आपको नोटिफिकेशन टाइमली मिलता रहे। ये आपका सेशन था one liner का एंशिएंट हिस्ट्री में, जिसमें हम लोगों ने वैदिक सभ्यता, ऋग्वेद, उत्तर ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल के 110 इंपॉर्टेंट one liner को डिस्कस किए, जो कि हर एक STATE PCS और UPSC के एग्जाम के लिए रेलेवेंट था। तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से हम लोग एंशिएंट हिस्ट्री के नए one liner के साथ। तब तक के लिए thank you, good bye, take care and please subscribe and share this channel.